आज हमारे साथ हैं अनंत सर और यहाँ की काकादेव की टॉप फैकल्टी हैं, आप सभी लोग जानते होंगे, काफी सारी रैंक्स, बेस्ट बेस्ट रैंक्स दे चुके हैं। तो बच्चों आज सर से दो तीन क्वेश्चंस हम पूछेंगे, आप लोगों के ही क्वेश्चंस हैं। तो सर आपसे सर पहला क्वेश्चन ये सर 20 डेज बच्चों के बचे हुए हैं, तो सर वो बच्चे क्या करें एक अच्छा परसेंटाइल बनाने के लिए ताकि वो पैनिक ना हो, एग्जाम सेंटर तक जाएं और उन्हें एक बेस्ट एक थोड़ा सर मोटिवेशन आप देंगे तो सर अच्छा लगेगा।
बच्चों सबसे पहले तो मेरी तरफ से सभी को 2024 नए साल की बहुत सारी शुभकामनाएं। और पिछला साल आप सभी का बहुत शानदार तैयारी में गया होगा उम्मीद है, और अगला साल भी बहुत अच्छा जाने वाला है। तो जैसा कि सर का क्वेश्चन है कि आखिरी के 20 दिन में क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए बच्चों, तो मुझे उम्मीद है कि आप सबने बहुत मेहनत से बच्चों तैयारी करी है पिछले साल, जो भी आपने वक्त गुजरा है अप्रैल या मई से लेकर के अभी तक का, और आपने 80 टू 90% सिलेबस मुझे उम्मीद है जैसा कि हमारे यहाँ भी खत्म हो गया है, कंप्लीट कर लिया होगा, और कुछ लोगों ने 100% भी कोर्स कंप्लीट कर लिया होगा। तो बच्चों सबसे पहले आखिरी के 20 दिन में मैं कभी ये सलाह नहीं देता बहुत ज्यादा कि आप जो भी आपने पढ़ा है उसको आप बहुत अच्छे से तैयार करिए, और जो एक दो चैप्टर या चार चैप्टर आपके रह गए हैं उनको बहुत रिग्रेस पढ़ने की जरूरत नहीं है, ज्यादा फोकस आपको करना है। आपने जो 80 टू 90% या 90 टू 95 या 100% आपने अगर सिलेबस पढ़ लिया है तो आप उसको रिवीजन बहुत अच्छे से करें। आपने जो नोट्स और शॉर्ट नोट्स बच्चों बनाए उनको अच्छे से बार बार पढ़े और, और देखें कि प्रीवियस हर चैप्टर की एनालिसिस करें कि पिछले कुछ सालों में किस तरह के क्वेश्चन ज्यादा आ रहे हैं, क्योंकि हमारा अल्टीमेट गोल एग्जाम में अपने स्कोर को मैक्सिमाइज करना। और मोस्ट इंपॉर्टेंट है बच्चों, आखिरी के टाइम में बच्चे पैनिक बहुत होते हैं, सहज रहने का प्रयास करना है, रिलैक्स रहने का प्रयास करना है। हालांकि ये कहना जितना आसान है करना उतना ही मुश्किल है, लेकिन मैं आपसे कह सकता हूं कि बिल्कुल ना ही अति उत्साहित होना है ना ही नर्वस होना है। जितना आप रिलैक्स बॉडी को रखेंगे, अपनी बॉडी लैंग्वेज को, अपने कॉन्फिडेंस को, उतना ही अच्छा परफॉर्म करेंगे। तो स्ट्रैटेजी बच्चों यही है, रिवीजन पे पूरा फोकस करना है। लेकिन मैं आपसे कहूंगा कि जनवरी में बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिनका पूरा सिलेबस नहीं होता है, ये देखा गया है, लेकिन अप्रैल वाले अटेम्प्ट में बच्चे ज्यादा स्कोर करते हैं। तो जनवरी में हमारे कम मार्क्स में अच्छे परसेंटाइल आ जाते हैं, 180 मार्क्स में जो परसेंटाइल जनवरी में आ जाते हैं, 220 नंबर लाने पे भी शायद अप्रैल में वो परसेंटाइल नहीं मिलता। तो मैं ये कहूंगा कि जो 20 टू 30% या 10% सिलेबस बच्चों रह भी जाता है किसी का, उसको आप भले ही बोर्ड लेवल पे प्रिपेयर करके जाओ, उसको कम टाइम में उसके शॉर्ट नोट्स या हमारे यूट्यूब चैनल में जो भी आप देखेंगे तो हर उस चैप्टर के वन शॉट वीडियोस मिल जाएंगे, उनको देख करके आप उनके नोट्स बना करके उनमें जो प्रीवियस ईयर में क्वेश्चंस आए उनको अगर सॉल्व कर लेंगे तो मुझे लगता है कि आप, क्योंकि जो लेवल आ रहा है जेईई मेन का वो बहुत ज्यादा बच्चों कॉन्सेप्चुअल और क्वेश्चन आ रहे, सिंपल एप्लीकेशन बेस्ड आ रहे, बहुत टफ क्वेश्चन नहीं आ रहे। तो दो बातें ध्यान रखनी है, जो पढ़ा है अब तक उसके रिवीजन को बहुत ज्यादा टाइम देना है 80 टू 90%, और 20% जो चैप्टर बचे हुए हैं उनको हल्के हाथों एक नजर मारनी है, शॉर्ट नोट्स बनाने हैं और उनके पीवाईक्यू सॉल्व करके हमें स्ट्रैटेजी बनानी है। सर ये है आपके क्वेश्चन, बताएं।
सर एक क्वेश्चन और पूछना चाहेंगे सर, जो सबसे ज्यादा बच्चों के इस समय माइंड में चल रहा है और सर मेरे से सर पूछते हैं, ऑफलाइन वाले भी बच्चे पूछते हैं सर, और मैं सर उनको बताते बताते थक गया हूँ, भाई ये करिए ये करिए। मेरा सर जो मैंने भी सारे, बहुत सारे सिलेक्शन कराए सर, आज RS institute काफी सालों से सर, तेरह चौदह सालों से सर चला रहे हैं, और कहीं ना कहीं सर एट टू नाइन ईयर से मैं भी काम कर रहा हूँ। उससे पहले तो राघवेंद्र सर करते थे, but eight to nine year में मैं भी काफी सारे बच्चों को मोटिवेशन, काफी सारे सिलेक्शन की ओर ले जा चुका हूँ। बहुत सारे बच्चों, बच्चे सिलेक्ट हो, हो चुके हैं, बहुत सारी रैंक्स दे चुके हैं, उनसे भी मिलते हैं हम लोग, फीडबैक भी लेते हैं क्या कैसे आपने किया इतनी बेस्ट रैंक। फिर बच्चे भी सामने बैठे होते हैं, तो एज अ मोटिवेशन जो है जब सुनते हैं कि एक ऐसे बच्चे ने इस तरीके से रैंक दी इतनी बेस्ट, तो सर कहीं ना कहीं बच्चों के समय जो माइंड में एक क्वेश्चन चल रहा है, सर आप भी एक्सपीरियंस है, आपको फिजिक्स सब्जेक्ट का सबसे बढ़िया एक्सपीरियंस है कि आपको कैसे हंड्रेड परसेंटाइल दिलाना है बच्चों को, नाइनटी नाइन परसेंटाइल कैसे दिलाना है। तो सर कम से कम अगर मैं बात करूं, अगर 99 प्लस परसेंटाइल बनाना तो मेरे को लग रहा है कि 80 प्लस मार्क्स, 70 प्लस मार्क्स आने ही चाहिए। तो सर बच्चों को ये सर बताइए थोड़ा बहुत सर कि नाइनटी नाइन परसेंटाइल अगर एबव करना है, मतलब 70 टू 80 या 80 टू 90 मार्क्स अगर लाने हैं, तो सर उन्हें किस सब्जेक्ट पे कमांड करनी चाहिए, कौन कौन से टॉपिक्स अच्छे से उन्हें पढ़ लेना चाहिए, रिवीजन कर लेना चाहिए, सर थोड़ा बहुत बताइए सर।
देखिए नाइन्टी नाइन परसेंटाइल अगर आपको लाना है इवन तो मेरा ये मानना है कहीं ना कहीं 200 प्लस स्कोर की तरफ आपको जाना पड़ेगा।
जी सर।
और जिसमें चूंकि मैथमेटिक्स एक लेंदी सब्जेक्ट है और उसे सॉल्व करने में जहां तक ऑन एन एवरेज कुछ बच्चों को छोड़ दिया जाए तो समय ज्यादा लगता है, तो फिजिक्स और केमिस्ट्री मेरे हिसाब से केमिस्ट्री मोस्ट स्कोरिंग, और क्योंकि उसमें थोड़ा समय रिलेटिवली कम लगता है, फिजिक्स उसके बाद और सबसे ज्यादा मैथ आता है, कभी कभी मैथ भी रिलेटिवली ईजी आ जाता है, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है। तो मेरे हिसाब से ऑन एन एवरेज 70 मार्क्स लेके चलना है। अगर मैं मान लूं मैथ्स में पांच कम है तो फिजिक्स या केमिस्ट्री में पांच मार्क्स ज्यादा है। 99 परसेंटाइल लाने के लिए एटलीस्ट आपका 80 परसेंट सिलेबस अच्छे से पढ़ा होना चाहिए। और मेरा ये मानना है कि जेईई मेन में अच्छा स्कोर करने के लिए अगर आपको बहुत डीप एनालिसिस वाले क्वेश्चन, एनालिटिकल प्रॉब्लम्स को अगर आप टैकल नहीं भी किया, आपने एडवांस के बहुत सारे क्वेश्चंस नहीं लगाए, पर आपको हर चैप्टर के फंडामेंटल्स क्लियर हैं सारे के सारे, तो मेरा ये मानना है अगर हर चैप्टर के फंडामेंटल को अच्छे से क्लियर कर लिया जाए और उस पे जिस तरह के मेंस के क्वेश्चन आ रहे हैं उससे थोड़े से अच्छे क्वेश्चंस पे कमांड कर ली जाए, और बहुत जो सब्जेक्टिव और बहुत डिटेल वाले सवाल है अगर उन पे हमने उतनी पकड़ नहीं की तो भी हमारा 99 परसेंटाइल लाना बहुत आराम से ला सकते हैं।
जी। जी।
तो मेरे हिसाब से 80 परसेंट सिलेबस एटलीस्ट पढ़ा होना चाहिए, उसको अच्छे से रिवाइज करना है।
जी।
हर चैप्टर का फंड कहीं से भी सवाल आ सकता है, ये नहीं सोचना है कि कई बार मैंने देखा है सर इसमें गलती ये होती है कि बच्चे से पिछले तीन साल के सवाल देख रहे हैं कि इन पांच टॉपिक के क्वेश्चन ज्यादा हैं यही आएंगे, ये गलती।
जी। जी।
पीवाईक्यू देखकर हमें एक आइडिया लगता है कि कैसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, लेकिन हमें सिर्फ पीवाईक्यू के सहारे नहीं रहना, हमें उस चैप्टर में जितने भी कंसेप्ट है, चूंकि जो पिछले तीन साल में जो कंसेप्ट नहीं आए उनके आने की प्रोबेबिलिटी ज्यादा रहती है आगे आने, इसलिए सारे चैप्टर को पढ़ना, कुछ कोई भी हेडिंग छोड़नी नहीं है जेईई मेन के लिए, क्योंकि कुछ भी आ सकता है।
जी। जी। जी।
हाँ, ये है कि हम उसके फंडामेंटल कंसेप्ट और जो एक मीडियम लेवल क्वेश्चन है उन पे ज्यादा पकड़ करें तो 99 परसेंटाइल लाना मेरे लिए बहुत बड़ी बात नहीं। इवन अगर बच्चों अगले 20 दिन की स्ट्रैटेजी बहुत मेहनत से अगर 12-15 घंटे डेडिकेट कर दें तो जिन बच्चों को लग रहा है कि उनके 99 नहीं आएंगे वो डेफिनेटली ला सकते हैं, कोई बड़ी बात
सर एक सर आपसे और क्वेश्चन है सर, जैसे कि टीचर का काम होता है एक मीडियम स्टूडेंट को उसको सिलेक्ट कराना, तो सर मैं भी देख रहा हूँ लगभग आपको फोर्टीन फिफ्टीन ईयर हो गए हैं, काफ़ी सारे बच्चे सिलेक्ट आपने कराए और एक्सपीरियंस आपको मेरे से बहुत ज़्यादा है। और सर जो हमारे अभी मीडियम स्टूडेंट्स हैं सर, उन बच्चों के लिए कुछ मैसेज दीजिए सर, उनको कौन से टॉपिक्स पे अभी थोड़ा कमांड कर लेना चाहिए, चार पांच कुछ ऐसे टॉपिक्स बताइए ताकि वो सिलेक्ट कम से कम हो जाएं, मतलब एक मेंस में क्वालिफाई हो जाएं।
देखिए बिल्कुल बिल्कुल मैं समझ गया। देखिए ये बिल्कुल, ये तो 99 वाली बात आपने कर ली, लेकिन ये बात आपने बहुत अच्छी करी।
जी जी जी
ज्यादातर बच्चे हमारे जो हैं वो मीडियम लेवल, मतलब मीडियम क्या, वो जो भी रीजन रहा हो, मैं ये नहीं कहूंगा सर, हर बच्चे के पास अपनी स्किल होती है।
जी। एक्चुअली एक्चुअली सर देखिए, जो बच्चा ऑनलाइन मेरे को लग रहा है सर, तो बच्चे सर आते हैं टेस्ट देने के लिए आते हैं, उनके क्वेश्चंस रहते हैं सर मेरे को सर टेस्ट से बहुत डर लगता है। सर उनको डर इसलिए लगता है कि सर बहुत सारी कोचिंग से ऑनलाइन पढ़ रहे हैं, और ये सर बच्चे रियल मैं बता रहा हूँ, जो बच्चे वीडियो देख रहे होंगे आपको खुद लगता होगा जब आप टेस्ट देते होगे तो कहीं ना कहीं आपको डर लगता होगा यार टेस्ट देने जा रहे हैं क्या होगा, जबकि आपने पूरा पढ़ रखा है। बट जब आप टेस्ट देने जा रहे हो, अगर आपने अच्छी कोचिंग का, जैसे कि आप किसी भी कोचिंग से पढ़ रहे हो, आप अदर कोचिंग का टेस्ट दीजिए, फिर आप देखिए हो सकता है जिस कोचिंग से आप पढ़ रहे हो आपको टॉपिक वाइज टेस्ट आ गए उसमें वही डाल दिया, बट आप अदर कोचिंग का टेस्ट देंगे तो आपको एक लेवल पता चलेगा कि आपने क्या पढ़ा है। तो मेरा कहने का सर मतलब ये कि जो बच्चे सर डर रहे हैं, जो सर मीडिया में मेरे को पता है जो ऑनलाइन पढ़ रहे हैं सर अभी उनका उतना बूस्टअप नहीं हो पाया है।
मैं उसके लिए एक स्ट्रेटजी बताने जा रहा था कि जिन बच्चों के मार्क्स अभी जेईई मेन में 100, 80, 70 आ रहे हैं, बड़े आराम से 150 मार्क्स ला सकते हैं।
जी जी। जी।
मेरा ये मानना है कि अगर कोई बच्चा जिसे लग रहा है कि वो उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पा रहा है, तो भारत इस समय इतनी ज्यादा सीट्स हैं आईआईटी और एनआईटी में कि अगर वो 150 मार्क्स भी ला रहा है जनवरी अटेम्प्ट में तो 100% 95 परसेंटाइल वो टच कर जाएगा और उसको एक अच्छा एनआईटी मिल जाएगा, ठीक ठाक एनआईटी मिल जाएगा और अप्रैल में और इंप्रूव कर सकता है।
जी। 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 जी।
150 मार्क्स लाना बहुत ही आराम से, अगर वो 20 दिन की स्ट्रैटेजी सही से फॉलो करे, जो भी स्कोरिंग चैप्टर, जैसे मैं फिजिक्स में आपको बताऊं तो फिजिक्स में जो टफ वाली मैकेनिक्स है उतनी ज्यादा जेईई मेन में नहीं आती, तो अगर वो काइनेमेटिक्स, यूनिट्स एंड मेजरमेंट्स,
सर आपसे एक सर एक क्वेश्चन है सर, जैसे कि आपका एक्सपीरियंस है सर फोर्टीन ईयर का फिफ्टीन ईयर का एक्सपीरियंस है, तो सर आपको थोड़ा बहुत तो नॉलेज होगा सर पेपर कैसा इस साल आने वाला है, थोड़ा बहुत सर टीचर के अंदर होता है कि सर हाँ मैं ये नहीं बोल रहा हूँ आप हंड्रेड परसेंट सर थर्टी फोर्टी परसेंट teacher के अंदर नॉलेज होती है कि अब इस साल इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो सर उन टॉपिक्स के बारे में सर जरूर बताइएगा।
बिल्कुल देखिए, नहीं वही मैं वही मैं बताने जा रहा था कि जेईई मेन में जो क्वेश्चंस आ रहे हैं, मैंने वो वो इस तरह के आ रहे हैं कि बहुत कॉन्सेप्ट लगे पर बहुत ज्यादा समय ना लगे। इसलिए जैसे मैं मैकेनिक्स में बल्कि टॉपिक रोटेशन वगैरह के, चूंकि बल्कि टॉपिक बड़े बड़े क्वेश्चंस बनते हैं तो उसमें उतने ज्यादा सवाल नहीं पूछे जाते।
जी। जी।
तो एक तो फिजिक्स में ट्वेल्थ क्लास की फिजिक्स ज्यादा आती, because twelfth से बच्चा आ रहा है तो कहीं ना कहीं वो उस बात को ध्यान में रखते हैं कि बच्चे ने ट्वेल्थ किया है, तो जेईई मेन में ट्वेल्थ का कंटेंट रिलेटिवली डोमिनेट करता है।
जी।
और इलेवेंथ में भी जैसे आप देखें तो शुरू का काइनेमेटिक्स है, यूनिट एंड मेजरमेंट, जो छोटे छोटे चैप्टर्स है, तो मेरा ये मानना है कि कुछ अगर sixty, fifty to sixty percent topic पे केवल टारगेट कर लिया जाए, जैसे कि ट्वेल्थ क्लास के टॉपिक ले लो, मैक्सिमम मोस्टली ट्वेल्थ क्लास के टॉपिक्स ले लो। इलेवेंथ क्लास में अगर आप थर्मोडायनेमिक्स ले लो, थर्मल फिजिक्स के तीन क्वेश्चन आते हैं, पर वो चैप्टर उतना टफ नहीं है, थ्योरेटिकल भी है, फॉर्मूला बेस्ड भी, और बहुत जो अच्छे कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन बनते हैं, इन डेप्थ सवाल बनते हैं, वो जेईई मेन में नहीं आते।
जी।
Kinematics, one D two D motion और यूनिट एंड मेजरमेंट और इधर जो भी बेसिक वेक्टर्स वगैरह, इसके दो तीन साल सवाल आते हैं, ये भी किया जा सकता है। और जो टफ वाली मैकेनिक्स है जैसे रोटेशन, सेंटर ऑफ मास है, इनके फंडामेंटल्स भी अगर आप पढ़ ले रहे हो तो एक एक दो दो सवाल आते हैं, बहुत ज्यादा नहीं आते। तो मेरा ये मानना है ट्वेल्थ की फिजिक्स पे अटैक करना चाहिए। Electrostatics, current, magnetism, modern physics से क्वेश्चन तीन से चार आते हैं, मॉडर्न फिजिक्स स्कोरिंग चैप्टर है। ऑप्टिक्स फॉर्मूला बेस्ड चलती है, ऑप्टिक्स बिल्कुल टफ नहीं है, ऑप्टिक्स को स्कोर कर सकते हैं। और इलेवेंथ में काइनेमेटिक्स हो गया, थर्मल फिजिक्स हो गया, जैसे जैसे वेव बड़ा टॉपिक, बट वेव कुछ टॉपिक ऐसे हैं जो बल्कि हैं, बड़े हैं, लेकिन उनमें जेईई मेन वाले मेन वाले स्पेसिफिकली वो दो ही तीन कंसेप्ट पे क्वेश्चन पूछते हैं। जैसे वेव में साउंड पे कुछ पहले डॉपलर था, इस बार तो सिलेबस से हट गया, नहीं तो डॉपलर पूछते थे, ऑर्गन पाइप पूछते थे। जैसे वेव में जो जेईई मेन में सवाल आ रहा है, वेव की फंडामेंटल इक्वेशन कहीं नाइन्टी परसेंट सवाल आ रहे हैं, वेव की स्पीड पूछ ले रहे हैं, सुपर पोजीशन का सिंपल कंसेप्ट पूछ ले रहे हैं। तो मुद्दा ये है कि हमें जो बहुत टफ साइड टफ चैप्टर्स है जिनमें बड़े बड़े सवाल बनते हैं, अगर हम उनको ना भी ध्यान दें, सिक्सटी परसेंट सिलेबस भी कर ले, तो डेढ़ सौ से लेकर एक सौ साठ, एक सौ सत्तर, एक सौ अस्सी नंबर लाना मेरे लिए, मतलब बच्चों के लिए कोई बड़ी बात नहीं है। और वो ये देखेंगे पिछले पांच सालों में जो स्कोरिंग टॉपिक है वो क्या रहे। जैसे मैंने कहा modern physics, thermal physics, modern के तीन से चार सवाल, थर्मल फिजिक्स के तीन से चार सवाल, वन डी टू डी पूरा इधर यूनिट एंड मेजरमेंट के तीन से चार सवाल। तो इस तरह से अगर वो देखेंगे तो पूरे तीस सवाल में से पच्चीस में जो हमें करने अटेम्प्ट, पंद्रह से अट्ठारह सवाल बड़े आराम से निकाले जा सकते हैं। तो ट्वेल्थ की फिजिक्स पे अटैक करना चाहिए। इलेवेंथ की फिजिक्स में जो छोटे चैप्टर्स हैं, ग्रेविटेशन है, छोटा है, एक सवाल आता ही आता है।
जी।
तो एसएचएम में बहुत डिटेल टफ क्वेश्चन नहीं आते, एसएचएम इतना बड़ा नहीं, वैसे तो ऑसिलेशन बहुत बड़ा टॉपिक है, बट जो आता है पेंडुलम पढ़ लेना है, स्प्रिंग मास सिस्टम पढ़ लेना है। तो कहने का मतलब एग्जामिनेशन ओरिएंटेड पढ़ना है हमें, बहुत आखिरी के समय में ज्ञान के लिए नहीं पढ़ना कि हमें मास्टरी करनी है सब्जेक्ट में, हमें ये देखना है कि सवाल किस तरह के आ रहे हैं। और आप देखिए कि हम लोगों ने जो रैंक सीरीज स्टार्ट करी है उसमें एग्जैक्टली इसी बात को ध्यान में रखते हुए भी छह लेक्चर हो चुके हैं हमारे कि जिस तरह के जेईई मेन में क्वेश्चन आए हैं, आ सकते हैं, हमारे जो भी फैकल्टी मेंबर, इवन मैं भी, उसी तरह के क्वेश्चन यहाँ पे ले रहे हैं कि एक चैप्टर में लगभग हम सिर्फ पचास क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं।
जी।
और मेरा दावा है कि कोई बच्चा अगर उस रैंक सीरीज को फॉलो करता है तो हंड्रेड परसेंट मैं ये कह सकता हूँ नाइन्टी परसेंट सवाल उसी समय जेईई मेन हो जाने के बाद मैच कराऊंगा कि देखो ये रैंक सीरीज में क्वेश्चन कराया था और उससे मिलता जुलता सवाल आया। तो स्ट्रैटेजी सही होनी चाहिए, विचार सकारात्मक होने चाहिए, एटीट्यूड पॉजिटिव होना चाहिए। आखिरी के समय में जिन बच्चों का स्कोर हंड्रेड से नीचे भी जा रहा है टेस्ट सीरीज में, अगले बीस से पच्चीस दिनों में बड़े आराम से डेढ़ सौ से एक सौ अस्सी मार्क्स लाए जा सकते
जी। तो बच्चों आपने बात सुनी होगी, बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए वीडियो था, क्योंकि बच्चों ये जो एक्सपीरियंस आपको आज मिला है ना, जो हमारे सर बहुत सर, सर के पास ज्यादा टाइम नहीं रहता है, सर काफी सारे बैचेस रहते हैं, तो बच्चों अगर ये आपको टाइम दिया है तो अगर कुछ आपको बात अच्छी लगी हुई हो तो इस चीज को बेटा फॉलो जरूर करिएगा। मैं गारंटी दे रहा हूं कि आपका जनवरी फर्स्ट सेशन में एक बेस्ट रिजल्ट जाएगा। तो बच्चों मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, और अच्छा जो है आप करके आइए और जेईई मेंस में 99 परसेंटाइल से अबव जाएं, और जो हमारे मीडियम स्टूडेंट्स हैं उनका भी अच्छा परसेंटाइल जाए।
हैं। ऑल the best बच्चों।
अगर आप सिलेक्ट हो रहे हैं तो अप्रैल में आपको हम सिलेक्ट कराएंगे और अच्छी रैंक दिलाएंगे। आपके साथ है RS institute की टीम। ओके बच्चों, मिलते हैं।